चलिए जी, अभी माँ और पापा जी भी देहरादून से घर आ गए हैं। माँ को देहरादून कैसा लगा? पुराने लोगों की इस स्पीकर से बहुत सारी यादें होंगी और जो पुराने उनके घर थे यहाँ पे, उनके अवशेष अब यहाँ पर हैं।
ये देखो, इसमें पानी भी जमा हो रखा है।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। कल मेरे पाँव में थोड़ा सा मोच आ गई थी
और मैंने अभी गर्म पट्टी लगाई हुई है, तो अभी थोड़ा सा सूजन कम है इस पे।
अगर हॉस्पिटल पास में होता तो मैं फटाफट एक्सरे करवा लेता, लेकिन हॉस्पिटल दूर है। एक बार यहाँ से ऊपर गांव में पैदल जाना पड़ेगा, फिर वहाँ से बाईस किलोमीटर दूर हॉस्पिटल के लिए जाना पड़ेगा। तो मैं सोच रहा हूँ आज रुक लेता हूँ, क्या पता सिर्फ मोची आई होगी, तो देखते हैं। अभी नाश्ता किया है जस्ट मैंने, और मैंने डिसाइड किया है कि आज मैं हॉस्पिटल चलता हूँ, क्योंकि कल संडे है, फिर परसों तक बहुत देर हो जाएगी। अभी मैं घर से आधा किलोमीटर ही आया हूँ आराम आराम से।
और गांव देखो अभी भी ऊपर वहाँ पर है।
और बहुत पहले की बात बताता हूँ मैं, एक बार दादाजी बीमार हुए थे तो दादाजी को ना ऐसे हम घुग्गी मतलब पीठ में लेकर गए थे यहाँ से ऊपर गांव तक। और एक बार मेरे भाई का पैर भी कटा था, तो उस टाइम पे उसको ना हर हफ्ते यहाँ से हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता था, तो मैं उसको यहाँ से पीठ में लेकर जाता था ऊपर। और उस टाइम पे हमारा नया वाला घर भी नहीं था ऊपर गाँव में, तो उस टाइम पे बहुत सारी दिक्कतें हुई। आप लोग बोलते हो कि आपके यहाँ पे सब कुछ कितना अच्छा है, सब कुछ अच्छा नहीं है, यहाँ पर भी कुछ दिक्कतें होती हैं।
कल रात को इन्हीं रास्तों से मैं घर आ रहा था जब मेरा पाँव मुड़ा था।
और आपको वो जगह भी दिखाता हूँ जहाँ पर मैं गिरा था, जहाँ पर मेरा पाँव मुड़ा।
देखिए जी, इस वाली जगह पे कल मेरा पाँव मुड़ा था यहाँ पे। <laughs>
किसने गिरा है तेरे को? नहीं गाइस, मैं ऐसा कभी नहीं।
चलिए जी, अभी हॉस्पिटल में पैर दिखा दिया है, दो दिन की दवाई दी है। मैं तो सोच रहा था कि एक्सरे करना है, क्योंकि पिछले बार भी जब लगी थी पैर में तो उस टाइम मैंने लापरवाही की थी। अब दो दिन की दवाई दी है, अगर दर्द कम नहीं होगा तो उसके बाद एक्सरे करवाना है। दिन के अभी दो बजने वाले हैं, मैं भी घर में पहुंच गया हूं। माँ अंदर खाना बना रही है और मैं चाहता था कि आज एक्सरे करवाऊं, लेकिन अब हॉस्पिटल की हालत भी ऐसी है कि वहाँ पर ना एक्सरे मशीन तो है, लेकिन उसको ऑपरेट करने वाला ही कोई नहीं, क्या ही बोला जाए अब।
और आज हमारे घर के नीचे जो नदी है मधुगंगा, तो वहाँ पर देखो नदी में एक पुल बन रहा है लकड़ी का, नदी के पार जाने के लिए। वहाँ नदी पार जाकर वहाँ से घास फूस लाने के लिए लगाया हुआ है और ताऊ जी भी वहीं पर गए हैं अभी।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, सुबह के अभी 10 बज रहे हैं। पैर अब थोड़ा सा ठीक है, सूजन भी कम है, दर्द भी कम है और आज मैं उस पर थोड़ा सा कच्ची हल्दी का लेप लगाऊंगा तो उसके बाद हो सकता है जो दर्द है, सूजन है वो पूरी तरह से कम हो जाए। बाकी हमने एक ट्रैक पे जाने की भी सोची थी, एंड मौके पे ही पैर में ये हो गया, तो अब पता नहीं वो ट्रैक भी कब शुरू होगा। बाकी ब्लॉग में भी कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, इसलिए आप लोग कनेक्ट नहीं हो पा रहे अच्छे ढंग से। तो चीज़ें ही कुछ ऐसी हो रही है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ अपनी पढ़ाई को लेकर भी और डेली ब्लॉग को लेकर भी। तो इसलिए ना जब जब मुझे टाइम मिल रहा है उस टाइम पे मैं ब्लॉग भी बना रहा हूँ। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है।
और यहाँ बाहर पे देखो सब कुछ आज बिखरा बिखरा हुआ नज़र आ रहा है। मैंने सारे अपने जितने भी कपड़े हैं बाहर धूप में सुखाने के लिए डाले हुए हैं, क्योंकि आज मैं करने वाला हूँ अपने कमरे की अच्छे ढंग से सफाई। सामने पे देखो बड़ी माँ अभी वहाँ पर गाय बैलों को लेकर गई हुई है।
और एक और बात है, आज देहरादून से माँ और पापा जी भी घर आ रहे हैं, तो अच्छी बात है। बड़ी माँ पे ना आजकल घर की पूरी जिम्मेदारी थी, सब का जो भी काम होता है तो थोड़ा बहुत उसमें मैं भी मदद कर रहा था। ताऊ जी भी आजकल लगे हुए हैं बड़ी माँ की मदद करने पे।
सफाई कर रहा था मैं तो ऊपर देखो इन किताबों पे पूरी धूल लग गई है, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से यहीं पड़ी हुई है। और यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक पुराना सा बड़ा सा स्पीकर।
अब एक बात तो है, पुराने लोगों की इस स्पीकर से बहुत सारी यादें होंगी। पहले जब टेप और डेक का ज़माना था ना, तो उस टाइम पे इसको उससे जोड़ते थे और फुल गाने बजाते थे, दिन हो या रात को हो। उसके बाद धीरे धीरे टीवी आई तो धीरे धीरे ये स्पीकर भी ऐसे ही रहने लगे तब। और हमारे पास ये बहुत पहले का है।
अब देखो मैंने पूरे कमरे में ऐसा सामान फैला रखा है और वहाँ यहाँ पर चाय लेकर आ गई है। चलिए जी अच्छे ढंग से अभी सब कुछ सेट हो गया है।
मेरी आजकल एक सबसे बुरी आदत हो गई है, घर में नाश्ता सबसे लेट मैं करता हूँ।
तो चलो फटाफट नाश्ता करते हैं। नाश्ते में है आज अरबी की सब्जी, राजमा की दाल और रोटी।
ये क्या?
प्रणाम प्रणाम, ठीक है।
हाँ, क्या बेला की
एक बजे लगी एक दुई बजे, दुई बजे। ए हाँ, वे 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 <laughs> वे प्रणाम हम दिए छो ठीक छ न।
ये मैं प्रणाम। हाँ, पहुंची उल्टी हुए। चलिए जी, अभी माँ और पापा जी भी देहरादून से घर आ गए हैं।
कैसा लगा देहरादून में तो?
ठीक है लेके
बढ़िया। हाँ, तबीयत भी खराब हुई गाड़ी में?
जार जार थोड़ा थोड़ा।
थोड़ा थोड़ा। ठीक।
अभी मैं पैर पे ये वाली दवाई लगा रहा हूँ, उसके बाद गर्म पट्टी लगा दूंगा अच्छे ढंग से। और देखो पूरा कैसा पैर नीला हो रखा है यहाँ से और यहाँ नीचे की साइड से भी। और अभी भी देखो सूजन है पैर में।
शाम के अभी पाँच बजने वाले हैं, घर में ना बड़ी बोरियत सी आ रही है, तो हम लोग जा रहे हैं अभी जंगल में, वहाँ पर कुछ बनाएंगे।
थर्मस भी मैंने रख दिया है, इस पे पानी लेकर जाएंगे। बाकी घर में सिर्फ अनुज है यहाँ पर, जो कि थोड़ा बहुत सामान रख रहा है।
गाइस तो ज़्यादा दूर हम जाएंगे भी नहीं क्योंकि भैया का पैर डैमेज है, एनिमी डाउन हो रखा है गाइस हमारा। रिवाइव करने के लिए हम मैगी बना रहे हैं।
हम लोग जाएंगे ठीक सामने जो धार दिखाई दे रही है ना वहीं पर। इस वाले पैर पे देखो मैंने गरम पट्टी अच्छे से लगाई हुई है।
बड़ा संभल कर चलना पड़ रहा है, अगर थोड़ा सा भी पैर फिर से मुड़ गया ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी। और जहाँ पर एक बार पैर मुड़ जाता है वो पैर ना बार बार मुड़ता है।
देखो ये हमारा चूल्हा है यहाँ पर।
पिछली बार का चूल्हा है, इसमें खाली मिट्टी डाल रखी थी।
यहाँ पर देखो हमें एक लाइटर भी मिल गया है।
पिछली बार का है ये।
चेक कर तो जल रहा है।
अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर हम क्या-क्या सामान लेकर आए हैं।
ये देखो बैग में कुछ सूप के पैकेट हैं और साथ में तीन मैगी के पैकेट, और साथ में बनाने के लिए ये वाला बर्तन ला रखा है। और अनुज ने यहाँ पर देखो स्पेशल मसाले भी ला रखे हैं। ये सीक्रेट मसाले तो नहीं है?
नहीं नहीं, ये ऑर्गेनिक मसाले हैं हमारे।
अब नीचे वाले पेड़ पे देखो एक पक्षी अजीब सी आवाज़ कर रही है।
वो म्यूली पक्षी है और वो ना इसी महीने से बाजती है, मतलब अब धीरे धीरे गर्मी बढ़ती है ना, तो गर्मियों के टाइम पे तो वो बहुत ज़्यादा ऐसे ही आवाज़ करती है।
फिलहाल यहाँ पर आग जला देते हैं।
जिस जगह पे अभी हम लोग आए हैं यहाँ पर भी पहले लोग रहते थे, धीरे धीरे उन्होंने यहाँ पर ये जगह छोड़ी। बस उनके खेत यहाँ पर हैं और जो पुराने उनके घर थे यहाँ पे उनके अवशेष अब यहाँ पर हैं।
ये देखो यहाँ पर ये पूरे घर की दीवार है यहाँ से आगे तक। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, इस वाले पत्थर में इन्होंने ओखली बना रखी है। ये देखो, ये देखो इसमें पानी भी जमा हो रखा है। और यहाँ नीचे की साइड पूरे खेत हैं ये,
जो कि अब समय के साथ साथ धीरे धीरे बंजर होने लग गए हैं।
ये मैगी
ना
सामने की तरफ देखो कोई हिरन जोर जोर की आवाज़ें कर रहा है, ये सुनो आप। और ठीक यहाँ ऊपर की तरफ देखो वहाँ पर भेड़ बकरियां भी अब जंगल से घर जाने के लिए तैयार हो गई हैं। और यहाँ पर इन बड़े बड़े पत्थरों पे देखो ये ऐसी शैवाल जमी हुई है हर जगह।
इसका यूज़ पुराने ज़माने में लोग मेहंदी बनाने में किया करते थे।
देखिए जी हमारी गर्मा गर्म मैगी बनने वाली है और इसके बाद बनाएंगे हम गर्मा गर्म सूप।
पर एक चीज़ की दिक्कत हो गई है, हम सूप बनाने के लिए ना कुछ भी और बर्तन लेकर नहीं आए हैं, तो एक बार मैगी बनाते हैं उसके बाद देखते हैं।
गाइस तो मैगी एकदम लस लसकार बन चुकी है, रोटी होगी तो और भी मज़ा आता था यार। वो ही नहीं भूल गए ना, क्या पता था मैगी ऐसी बनेगी।
लानी थी ना घर से, और कल परसों हम ठीक ऊपर वहाँ पर गए थे मैगी खाने के लिए। ये देखो उस वाले ढाबे में जिसके ऊपर ठीक ये टावर लगा हुआ है।
और उसी दिन घर आते हुए मेरा पाँव फ्रैक्चर हुआ था।
निकल गई गाइस <laughs> मैगी।
अब मेरे लिए तो ये कटोरा है और साथ में ये बड़ी सी चम्मच। अनुज उसी पे खाएगा?
बिल्कुल इसी पे खाऊंगा, जिसने बनाया वो इसी पे खाएगा ना। <laughs> नमक ज़्यादा।
अनुज ने मसालों के साथ साथ एक्स्ट्रा नमक भी रखा था, तो शायद नमक ज़्यादा हो गया है थोड़ा सा। मैगी तो अभी खा दी है, बहुत अच्छी बनी हुई थी। बाकी अभी सूप पीने का मन नहीं कर रहा है तो सूप नहीं बना रहे हम लोग। यहाँ पर अब मस्त आग जलाते हैं, थोड़ी देर बैठते हैं और उसके बाद निकलते हैं घर के लिए। अभी तो टाइम है अंधेरा होने में, वैसे शाम के अभी छः बजने वाले हैं, हम लोग घर के लिए निकल गए हैं।
आरू आरू ए आरू।
रात के अभी दस बजने वाले हैं, हम लोग मस्त यहाँ पर बैठे हुए हैं। और कल तक हम सिर्फ तीन लोग थे, मैं, बड़ी माँ और ताऊजी घर में। और आज माँ और पापा जी भी देहरादून से आ गए हैं। अब माँ को देहरादून कैसा लगा?
बहुत बढ़िया लगी।
बहुत बढ़िया।
और।
अब इतने दिन माँ अकेली थी घर में, कैसा लगा?
कमण लगण खराब लगी।
<laughs> आरब के बर्थडे में बड़ी माँ और ताऊजी गए थे देहरादून, और रिसु के बर्थडे में माँ और पापा जी।
और अभी तक हम ढेर सारी बातें कर रहे थे यहाँ पे, आज अच्छा भी लग रहा है और साथ में ना रिसु इनसे वीडियो कॉल भी कर रहे थे। तो चलिए फिलहाल हम लोग यहाँ पर बैठते हैं, अभी थोड़ी और गप्पे लगाएंगे। आपसे विदा लेते हैं इस वाले ब्लॉग में, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, उत्तराखंड, बाय।